जुल्म के साए में लब खोलेगा कौन, अगर हम भी चुप रहे तो बोलेगा कौन। नमस्कार, मैं NIDHI RATAN और आप देख रहे हैं national dastak। सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला आया है। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि एसटी एससी आरक्षण में अब सब कैटेगरी बनाई जाएगी। सोचिए किस तरीके से रिजर्वेशन को खत्म करने के लिए तमाम तरीके के प्रोपेगेंडे को अपनाया जा रहा है। जो सरकार खुद नहीं कर सकती है उसको जातिवादी जजों के द्वारा इस तरीके से फरमान जारी करवाए जाते हैं ताकि बहुजन समाज में फूट डालो और राजनीति करो पर सफल हो पाए। तमाम लोग सोशल मीडिया पर तरह-तरह की प्रतिक्रियाएं भी दे रहे हैं। chandrashekhar azad ने तो बाकायदा सुप्रीम कोर्ट के जजों को चुनौती देते हुए सरकार से यह अपील की है कि आप अगर इस फैसले पर गंभीरता से सुप्रीम कोर्ट ने फिर से नहीं सोचा तो फिर से इस देश में बड़ा आंदोलन होगा और फिर से 2 अप्रैल को दोहराया जाएगा। सोचिए जिस तरीके से लगातार आरक्षण की बात हो रही है, जातीय जनगणना की बात हो रही है, कांग्रेस पार्टी की मैं बात कर रही हूँ, संविधान लेकर बहुजन समाज की हक अधिकारों को socialjustice की बात करने वाले लगातार बड़ी-बड़ी मंचों से दुहाई दे रहे थे और सोचिए किस तरीके से एसटी एससी के रिजर्वेशन पर जब बात आई तो तमाम लोगों ने हाथ खड़े कर दिए, लेकिन अपने तो अपने होते हैं। चिराग पासवान भले ही गठबंधन में एनडीए सरकार के साथ हो, लेकिन सोचिए अपने अधिकारों के प्रति वो बेबाक होकर फिर भी बात रख रहे हैं। इसके साथ साथ dilipmandal ने तो मुहिम छेड़ दी है और किस तरीके से तमाम आरोप प्रत्यारोप dilipmandal पर लगाए गए थे कि भारतीय जनता पार्टी के हाथों वो बिक गए हैं, लेकिन सोचिए अपने संवैधानिक मूल्यों के साथ उन्होंने समझौता नहीं किया और तमाम बहुजन समाज के चिंतक जो हैं वो बड़े आंदोलन की तैयारी में सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला पूरे देश को तोड़ने के बजाय कहीं एकजुट ना कर दे। जिस तरीके से एसटी एससी एक्ट को खत्म करने के लिए बहुजन समाज सड़कों पर आ गया था, दलित समाज को छेड़ना सुप्रीम कोर्ट के जातिवादी मनुवादी जजों को कहीं भारी ना पड़ जाए। सोचिए कैसे डीवाई चंद्रचूड़ सुप्रीम कोर्ट में डॉक्टर अंबेडकर की प्रतिमा लगने पर वाहवाही लूट लेते हैं और कैसे वो सेकुलर लिबरल बनकर बहुजन समाज को मुद्दों से डाइवर्ट कर देते हैं। उन्हीं तमाम लिबरल सेकुलर लोगों से सावधान रहने की जरूरत है। एक आपके साथ सांपनाथ तो, तो दूसरा नागनाथ का काम कर रहा है। वो आपके ही पैरों के नीचे से जमीन खिसकाने का काम करते हैं। सोचिए कांग्रेस पार्टी पिछले 60 सालों में लगातार बहुजन समाज के हक अधिकारों की बात तो करती आई, लेकिन बहुजन समाज के हक अधिकारों पर अभी भी वो मुखर होकर बोल ना पाई। संसद में राहुल गांधी जब पहले दिन भाषण देने जाते हैं तो सोचिए कैसे धर्म की राजनीति करते हैं, हिंदू मुसलमान करते हैं, जबकि उन्होंने पूरे वोट बैंक की राजनीति socialjustice के आधार पर की थी। भारतीय जनता पार्टी लगातार सवालों के घेरे में है, लेकिन चिराग पासवान, chandrashekhar azad, राजकुमार राउत, तमाम वो बहुजन समाज के शुभचिंतक जो वाकई में संघर्षों से निकल कर आए हैं, वो सोचिए अपने हक अधिकारों के प्रति अभी भी बोल रहे हैं। बिना चुनौतियों के घबराए और बिना किसी लोभ लालच के चिराग पासवान ने भी सवाल खड़ा किया है कि आखिर एस टी एस सी श्रेणी को सब कैटेगरी में रिजर्वेशन वाले मामले में सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर लोक जनशक्ति पार्टी पक्षधर नहीं है। पार्टी के संस्थापक पद्म भूषण रामविलास पासवान जी इस बात की मांग करते आए हैं कि जब तक समाज में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के खिलाफ छुआछूत जैसी प्रथा, तब तक एस टी एस सी श्रेणी को सब कैटेगरी में आरक्षण पर क्रीमी लेयर जैसे प्रावधान ना हो, लोक जनशक्ति पार्टी इसका विरोध करती है। रामविलास की पार्टी और उनके सुपुत्र चिराग पासवान ने इस फैसले का विरोध किया है। सोचिए, जातीय भेदभाव पर सुप्रीम कोर्ट बात नहीं करता क्योंकि वो तो सामाजिक भेदभाव में आता है, लेकिन आरक्षण को खत्म करने के लिए सुप्रीम कोर्ट में बैठे जातिवादी मनुवादी विचारधारा के जज जो हैं वो किस तरीके से फैसले सुनाते हैं और सरकार जिन फैसलों को संसद से नहीं सुना पाती, ऐसे फैसलों को ऐसे जातिवादी जजों के मुंह से बुलवाने का काम करती है। भले ही ये शेड्यूल कास्ट कैटेगरी से आने वाले जज के हाथों क्यों ना सुनाया गया हो। सोचिए, ये लोग बहुत सतर्क हैं क्योंकि ये चाहते हैं कि इन्हीं के हक अधिकारों को अगर ख़त्म करना है तो इन्हीं की जाति के व्यक्ति को लाकर कुर्सी पर बिठा दो, ताकि तमाम बहुजन समाज के लोग सवाल ना उठा पाएं। आरक्षण का आधार जातिगत भेदभाव और छुआछूत है, आप इसका आधार नहीं बदल सकते। एस टी एस सी लिस्ट में क्रीमी लेयर वाले सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर समस्तीपुर की सांसद शांभवी चौधरी ने भी इसका विरोध किया है। सोचिए किस तरीके से सुप्रीम कोर्ट के जज जो हैं वो कैसे डॉक्टर अंबेडकर की मूर्ति पर माला और बहुजन समाज के हक अधिकारों पर ताला लगाने का काम कर रहे हैं। जस्टिस बी आर गवई ने दलित होने के बावजूद ऐसा फैसला सुनाया, घोर ब्राह्मणवादी और दलित आदिवासी विरोधी है, आपको इतिहास में किस रूप में रखा जाएगा याद, ये शायद इन वकील को, जज को, तमाम इस पिटीशन दायर करने वाले लोगों को सोचना चाहिए किस तरीके से एस टी एस सी के हक अधिकारों को खत्म करने के लिए अपनों को ही आगे किया जाता है। सोचिए, ये लगातार तूल पकड़ता हुआ मुद्दा दिखाई दे रहा है। लक्ष्मण यादव लगातार सरकार से और सुप्रीम कोर्ट से पूछ रहे हैं कि कोलोजियम सिस्टम पर भी तो सवाल खड़ा होना चाहिए कि चंद्रचूड़ जी आप कैसे सुप्रीम कोर्ट के सर्वोच्च पद पर बैठे हैं। माई लॉर्ड तो संगी निकले, माई लॉर्ड के सर्वोच्च पदों पर तमाम जज जो बैठे हैं वो भी कहीं ना कहीं मनुवादी, जातिवादी मानसिकता से ग्रस्त हैं, इसलिए इस तरीके से फैसले सुनाए जा रहे हैं। आईआईटी के इतने विभागों में एक भी आदिवासी यानी एसटी विद्यार्थी नहीं, बांट भी दोगे तो क्या ये सीटें भर जाएंगी? असली खेल पदों और सीटों के खाली रखने का है, इसलिए उपवर्गीकरण या क्रीमी लेयर, मगर सबसे पहले जातीय जनगणना होनी चाहिए। कैसे एनएफएस लगाकर आपके बच्चे को कॉलेज यूनिवर्सिटी से निकाल दिया जा रहा है, क्योंकि आपके बच्चे में तो मेरिट नहीं। अपने बच्चों को ये तमाम लोग देश विदेश पढ़ने के लिए भेजते हैं और आपके बच्चे के हाथ में घंटा दे दिया गया है बजवाने के लिए। और सोचिए, आपके आरक्षण को धीरे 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 खत्म करने का प्रयास किया जा रहा है। एस टी एस सी आरक्षण में क्रीमी लेयर लाकर क्या साबित करना चाहते हैं, जबकि कॉलेज यूनिवर्सिटी के आंकड़े उठाकर देखेंगे तो बहुजन समाज के अभी भी खाली सीटें खाली रह जाती हैं। ओबीसी समाज के बच्चों को ये कहकर निकाल दिया जाता है कि आप तो सूटेबल नहीं हैं सीट के लिए। सोचिए, not found suitable, NFS लगाकर कैसे बच्चों को कॉलेज से, यूनिवर्सिटी से, व्हाइट कॉलर जॉब से दूर रखने की साजिश मनुवादी लोग लगातार करते आ रहे हैं। आईआईएम अहमदाबाद, कोलकाता, इंदौर, शिलोंग फैकल्टी में रिजर्वेशन इस प्रकार है: ओबीसी 0%, एससी 0%, एसटी 0% और यूसी यानी जनरल कैटेगरी जो है वो 100% है। अब आप फैसला कीजिए कि आपको क्या तय करना है। चंद्रचूड़ का बाप चीफ जस्टिस था, कोलेजियम सिस्टम के कारण वह चीफ जस्टिस बन गया। परंपरा के अनुसार इसके बाद वह अपने बेटे अभिनव या चिंतन या दोनों को चीफ जस्टिस बनवाएगा। क्रीमी लेयर लगाना है तो पहले हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में लगाओ। जज के बेटे को जज बनाने की सिफारिश पापा या पापा के दोस्त नहीं करेंगे। परीक्षा में इंडियन जुडिशरी सर्विस बनाकर जज की नियुक्ति करने में डर क्यों लग रहा है? तो जातीय जनगणना से पहले कोलेजियम सिस्टम पर बात होनी चाहिए। कोलेजियम सिस्टम के आधार पर बाप का बेटा कब तक जज बनता रहेगा? इनको एस टी एस सी के रिजर्वेशन में सब रिजर्वेशन लागू करना है, जबकि छुआछूत अपनी चरम सीमा पर है, जातीय भेदभाव अपनी चरम सीमा पर है, ये किसी को नहीं दिखाई देता। लेकिन सोचिए, आरक्षण सबको दिखाई देता है। एस टी एस सी को बांटो राज करो केस में वकील यही कपिल सिब्बल था। पिछले 30 साल में आरक्षण के खिलाफ हर केस में ये कहीं ना कहीं होता है। कांग्रेस ने इसे पाला है, अब से सपा के समर्थन से राज्यसभा में है। सपा और कांग्रेस के लड़के आजकल संविधान बचा रहे हैं। ये सुप्रीम कोर्ट का दामाद है, ये टहलते हुए सुप्रीम कोर्ट में जाता है और हर केस का ये अस्सी हजार से भी ज़्यादा की रकम लेता है। और सोचिए इतने केस पेंडिंग में, चाहे अखिलेश यादव हो चाहे राहुल गांधी हो, ये आपको संविधान हाथ में लेकर गुमराह ज़रूर करेंगे, लेकिन जो आपके संवैधानिक मूल्यों पर बात करे, जो आरक्षण के समर्थन में बात करे, वही आपका असली हितैषी है। इनका सरनेम देखो, इनमें से एक भी आदिवासी जज नहीं। एसटी एससी आरक्षण का बंटवारा होना चाहिए, क्योंकि ये तय किया है मणिपुर में हाई कोर्ट द्वारा डाला गया है, केरोसिन सूखा नहीं, देश के सुप्रीम कोर्ट केरोसिन डाल रहा है। क्या आप देश की तरक्की को देखकर जल तो नहीं रहे? तो ये जातिवादी जज जो हैं वो एक्सपोज हो गए हैं और अब तमाम नागरिकों को बोलना चाहिए, सिर्फ जाति भेदभाव के आधार पर रिजर्वेशन सबको दिखाई देता है, लेकिन सोचिए किस तरीके से आज भी आज़ादी के 75 साल बाद बहुजन समाज, आदिवासी समाज, पिछड़ा समाज लगातार अपने संवैधानिक अधिकारों के लिए संघर्ष कर रहा है। सर्वोच्च न्यायालय का ये आदेश S T S C O B C को आपस में बांट देगा, जिससे बहुजन समाज को भारी नुकसान होगा। ये आदेश से आरएसएस की सोच की जीत होगी। तो दिल्ली के पूर्व socialjustice मंत्री राजेंद्र पाल गौतम ने भी सवाल उठाया है और तमाम लोग कमर कस चुके हैं कि अगर सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले पर गंभीरता से नहीं सोचा तो फिर से 2 अप्रैल को दोहराया जाएगा। एसटी में उनको बाहर कर दो, एससी में उनको बाहर कर दो, ताकि आरक्षण को आसानी से खत्म कर दे, बाकी कमजोर जातियों को लड़ने के लिए कौन आएगा। तो सोचिए किस तरीके से माय लॉर्ड जातिवादी फैसले सुना रहे हैं। और चिराग पासवान के साथ साथ नितिन मेश्राम, सुप्रीम कोर्ट के वकील dilipmandal, यहां तक कि आरजेडी की स्पोक पर्सन प्रियंका भारती इस मुद्दे पर खुलकर सामने आ रही हैं। लेकिन सवाल तो पूछा जाना चाहिए, जातिवादी मनुवादी विचारधारा के पन पे ये जज कब तक आरक्षण विरोधी फैसले सुनाते रहेंगे। बीएसपी सुप्रीमो mayawati ने भी सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले का विरोध किया है। सामाजिक उत्पीड़न की तुलना में राजनीतिक उत्पीड़न कुछ भी नहीं। क्या देश के खासकर करोड़ों दलितों आदिवासियों का जीवन भेदभाव मुक्त आत्मसम्मान व स्वाभिमान का हो पाएगा? अगर नहीं तो फिर जाति के आधार पर तोड़े हुए पछाड़े गए इन वर्गों के बीच आरक्षण का बंटवारा करना उचित नहीं है। सोचिए, सुप्रीम कोर्ट को शायद जातीय भेदभाव पर फैसला सुनाना चाहिए था, सुप्रीम कोर्ट को जातीय जनगणना पर फैसला सुनाना चाहिए था, सुप्रीम कोर्ट को कोलोजियम सिस्टम के खिलाफ फैसला सुनाना चाहिए था, लेकिन माय लॉर्ड तो संगी निकले। माय लॉर्ड को लगता है कि एसटी एससी को आरक्षण के आधार पर बांट दो ताकि बहुजन समाज एकजुट न हो पाए, बहुजन समाज अपनी भागीदारी की बात ना कर पाए, बहुजन समाज आने वाले समय में सड़क से उठकर संसद ना पहुंच जाए। जिस तरीके से लगातार एसटी एससी ओबीसी को बांटने का प्रयास केंद्र सरकार से लेके सुप्रीम कोर्ट के जज तक कर रहे हैं, ये आने वाले समय के लिए एक चुनौती भरा है। इसलिए बहुजन समाज से अपील है कि आपको अपने संवैधानिक अधिकारों के लिए उन तमाम लोगों का हौसला बढ़ाना चाहिए। चिराग पासवान मामन मेश्राम, dilipmandal, तमाम लोग आपके आरक्षण को जो बेबाकी से बचाने के लिए लड़ते आए हैं, उनके साथ खड़े होइए और फिर से 2 अप्रैल दोहराया जाएगा, chandrashekhar azad ने जजों को चुनौती देते हुए कहा। इस वीडियो पर आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए और बताइएगा कि सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर आपकी क्या राय है।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।